हेलो दोस्तों, aaj ki es video के अंदर मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि दोस्तों यदि आपके whatsapp के अंदर कोई सा भी दोस्तों फोटो वीडियो आता है और दोस्तों जब आप उसे डाउनलोड करते हो तो दोस्तों वो gallery में नहीं दिखता है, gallery में शो नहीं करता है। कई बार क्या होता है कि हमारे whatsapp के अंदर कोई इंपॉर्टेंट फोटो आता है, वीडियो आता है और दोस्तों बाद में जब हम उसे भूल जाते हैं और ज़रूरत पड़ती है तो दोस्तों वो हमें gallery में मिलता ही नहीं है, शो ही नहीं करता gallery में। मान लो दोस्तों यहाँ से हमने डाउनलोड कर लिया, यहाँ से जैसे कि मान लो एग्जांपल के लिए आपको एक फ़ोटो भेज के दिखा रहा हूँ, डाउनलोड कर दूंगा, बट दोस्तों फिर भी वीडियो ये और जो फोटो होता है ना वो gallery में नहीं दिखता है। तो दोस्तों हो सकता है वो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो, ज़रूरी हो, उसकी आपको जब ज़रूरत पड़ती है तो दोस्तों वो फोटो या फिर दोस्तों वीडियो आपको दिखता ही नहीं है। अब जैसे मान लिया कि वो फोटो मेरे लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मुझे उसकी ज़रूरत है और वो हमें मिल ही नहीं रहा है gallery के अंदर जब मुझे ज़रूरत पड़ी तो। तो दोस्तों जैसे कि मान लो एक मैंने फ़ोटो यहाँ पे भेजा है आपके सामने, दोस्तों यहाँ पे फ़ोटो आ भी गया है और दोस्तों हमने इसे डाउनलोड भी कर लिया, यहाँ से हमने इसे डाउनलोड भी कर लिया और यहाँ से जा भी चुका है। अब दोस्तों मैं इसे अपनी gallery के अंदर इस फ़ोटो को देखता हूँ तो ये यहाँ पे मिलेगा ही नहीं। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, मैं अपने gallery को ओपन करता हूँ, यहाँ पे दोस्तों ये फ़ोटो यहाँ पे दिखेगा ही नहीं। यहाँ पे मैं एल्बम के अंदर जा रहा हूँ और यहाँ पे दोस्तों मैं अपना जो whatsapp के अंदर जो फ़ोटो वगैरह आता है ना वो मैं यहाँ पे इसे देख लेता हूँ। अब ये फ़ोटो दोस्तों यहाँ पे कहीं पे भी नहीं दिख रहा है, मैंने इसे डाउनलोड कर लिया है, ये कहीं पे भी नहीं दिख रहा है, यहाँ पे भी नहीं दिख रहा है। अगर यहाँ पे होता तो लेटेस्ट में यहाँ पे दिख जाता, बट दोस्तों यहाँ पे ये नहीं दिख रहा है, कहीं पे भी नहीं दिख रहा है। अब दोस्तों ये आखिर में ये डाउनलोड में भी जा रहा हूँ तो यहाँ पे भी नहीं है, यहाँ पे भी नहीं है और यहाँ पे भी नहीं है, अदर्स फोल्डर में भी। अब दोस्तों ये फ़ोटो कैसे दिखेगा आखिर, हो सकता है ये फ़ोटो आपके लिए काफ़ी ज़रूरी हो। तो दोस्तों इसके लिए आपको सिर्फ दो सेटिंग करनी है और दोस्तों यदि आप अपने whatsapp के अंदर दो सेटिंग ये कर देते हो तो दोस्तों ये जो आपकी प्रॉब्लम है ना डेफिनेटली दोस्तों सोल्व हो जाएगी। आपका फ़ोटो वीडियो दोस्तों आपके फ़ोन gallery के अंदर दिखने लगेगा। तो दोस्तों ये कैसे होगा, इसके लिए दोस्तों सबसे पहले आपको अपने whatsapp को ओपन करना है यहाँ पे। और दोस्तों जैसे ही whatsapp को ओपन करोगे ना, यहाँ पे दोस्तों दो सेटिंग करनी है। पहला आपको यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करना है, सेटिंग के अंदर आने हैं और सेटिंग के अंदर आओगे तो दोस्तों यहाँ पे दो नहीं बल्कि तीन यहाँ पे सेटिंग इनेबल करना। मेरे कहने से एक आप यहाँ पे इनेबल कर लेना, मैं रिकमेंड के तौर पे बता रहा हूँ। यहाँ पे दोस्तों चैट के अंदर पहला सेटिंग ऑन होगा। आपको यहाँ पे दोस्तों ये जो मीडिया विजिबिलिटी है ना दोस्तों, ये यहाँ पे दोस्तों ऑफ होगा आपके फ़ोन के अंदर whatsapp में। आपको सबसे पहले इसे ऑन कर लेना है। यहाँ पे आपको देखना है क्या लिखा है, show newly downloaded media in your device gallery, यानी कि दोस्तों यहाँ से आप इसे ऑन कर लेते हो। कोई दोस्तों नया नया कोई फोटो वीडियो आता है तो दोस्तों कोई भी मीडिया तो आपके फ़ोन gallery में शो करेगा। तो पहला तो सेटिंग ये हो गया। दूसरा एक और सेटिंग है इसी के रिकॉर्डिंग, जो कि दोस्तों फोटो वीडियो यहाँ से शो नहीं करेगा तो दोस्तों वहाँ से कर देगा। और इसके बाद एक और सेटिंग करनी है, जैसे कि मान लो ये है, ये हमने दोस्तों किसी की पर्सनल चैट को ओपन करना है, खासकर जिस बंदे की यहाँ पे आपको गैलरी के अंदर शो नहीं कर रहा है। दोस्तों यहाँ पे एक बार और मैं आपको दिखाता हूँ, उसके प्रोफाइल पे यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे नीचे आओगे, यहाँ पे एक मीडिया विजिबिलिटी का ऑप्शन मिलेगा आपको। यहाँ पे यदि नो होगा तो दोस्तों आपको डिफ़ॉल्ट यस पे क्लिक कर देना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है, ओके पे क्लिक कर देना है। अब ये दो सेटिंग हो गए। तीसरा सेटिंग एक और आपको, मान लो आपको डाउनलोड करना, आपने डाउनलोड करना भूल गए तो उस कंडीशन में क्या करोगे और बाद में आपको उस फोटो की जरूरत पड़ी तो दोस्तों इसके लिए आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है, सेटिंग के अंदर आना है। यहाँ पे दोस्तों आपको एक और सेटिंग मिल जाता है, आपको ध्यान से देखना है स्टोरेज एंड डेटा के अंदर। यहाँ पे मीडिया ऑटो डाउनलोडेड पे लगा देना है आपको। यहाँ पे आपको क्या काम करना है कि when using mobile data जो है ना दोस्तों, आपको photo plus video plus document audio आपको जो भी ज़रूरत लगता है इन सब पे टिक लगा देना है। यदि आपको डॉक्यूमेंट पे ये ज़रूरी नहीं लगता तो अनटिक रख देना है, ऑडियो पे ज़रूरी नहीं लगता तो अनटिक कर देना है, ओके कर देना है। इसी तरह से दोस्तों यहाँ पे भी आपको जो भी ज़रूरत है वो सेलेक्ट कर लेना है, यहाँ पे भी जो भी ज़रूरत के हिसाब से सेलेक्ट कर लेना है। यदि दोस्तों आप ये तीन सेटिंग कर लेते हो तो दोस्तों अब यहाँ पे हमने सारी सेटिंग तो कर ली है। अब दोस्तों यही फोटो मैं दोबारा यहाँ पे भेजूंगा और आपको मैं दिखाता हूँ कि दोस्तों ये गैलरी के अंदर शो कर रहा है कि नहीं कर रहा है। अब जैसे मान लो हमने ये फोटो यहाँ से भेज दिया है और ये यहाँ पे आ भी चुका है। ये ऑटोमेटिक अपने आप यहाँ से देखिए वो सेटिंग ऑन करते ही अपने आप यहाँ से डाउनलोड भी हो गया है। और डाउनलोड होने के बाद दोस्तों अब हम इसे अपने गैलरी के अंदर चलते हैं और देखते हैं क्या दोस्तों यहाँ पे ये फोटो दिखता है कि नहीं दिखता है। तो हमने दोस्तों यहाँ से फाइल मैनेजर को ओपन कर लिया है और आप यहाँ पे देखोगे, जैसे कि मैं यहाँ पे ओल्ड फोटो जो भी है ना यहाँ पे जाता हूँ सबसे पहले तो यहाँ पे, इसके बाद यहाँ पे देखिए दोस्तों यहाँ पे नहीं दिख रहा है, अभी यहाँ पे कहीं पे भी नहीं दिख रहा है। डाउनलोड के अंदर जा रहा हूँ तो यहाँ पे नहीं दिख रहा है। अब दोस्तों ये जो फोटो है ना यहाँ पे भी कहीं पे नहीं दिख रहा है। तो दोस्तों आखिर में आप कैसे देखोगे, आप परेशान हो जाओगे। तो यहाँ पे दोस्तों आपको सिंपल सा क्या काम करना है कि दोस्तों आपको अपना फाइल मैनेजर ये ओपन करना है। दोस्तों फाइल मैनेजर को ओपन आपको करना है, ध्यान से देखना मैं क्या चीज़ें बता रहा हूँ आपको। फाइल मैनेजर ओपन करोगे, यहाँ पे आप अपना इंटरनल स्टोरेज ओपन करोगे, फ़ोन का स्टोरेज। यहाँ पे दोस्तों एंड्रॉयड को ओपन करोगे, यहाँ पे मीडिया को ओपन करोगे। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे व्हाट्सअप दिखेगा, या फिर ये व्हाट्सअप का यदि फोल्डर आपको बाहर ही दिखता है तो दोस्तों वहाँ से भी आपको ओपन करने हैं। ये व्हाट्सअप को सिलेक्ट करना है और आपको यहाँ पे मीडिया को सिलेक्ट करना है। मीडिया को सिलेक्ट करोगे तो दोस्तों यहाँ पे आपको व्हाट्सअप इमेज को सिलेक्ट करना है। यहाँ पे दोस्तों आप प्राइवेट में जाना, प्राइवेट में जाओगे तो दोस्तों ये जो फोटो है ना, आज आप लोग देख लो कितना तारीख है, आपको यहाँ पे ये फोटो नज़र आ रहा है जो कि मैंने यहाँ पे यहाँ पे भेजा था, इस फ़ोन से इस फ़ोन पे भेजा था, यही वो फोटो है।
जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो। तो दोस्तों है ना इंटरेस्टिंग और कमाल का। इस तरह से दोस्तों आप किसी भी फोटो वीडियो को whatsapp के अंदर शो नहीं कर रहा है, gallery में वो नहीं आ रहा है, तो दोस्तों शो करवा सकते हो। और दोस्तों I hope कि जो मैंने आपको जानकारी बताया है दोस्तों वो आपको हेल्पफुल रही होगी, पसंद आई होगी। तो आप लोग इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना, एक अच्छा सा प्यारा सा कमेंट जरूर कर देना। इसी तरह की वीडियोज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं दोस्तों एक न्यू वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।